नमस्कार दोस्तों बर्फिर स्वागत आप सब का आपके ही चैनल दफेक्ट आई में आज फिर लोगों के बीच पहुंचे हुए देरा सच्छा सौदा के अंदर एक रक्त दान शिविर लगा हुआ है वहाँ जो ब्लड डोनेट्स पहुंचे हैं उनसे डारेक्ट बातशीत कर क्या मोटिवेशन रही कि यह इस उम्र में आज ब्लड डोनेट्स करने यहां पहुंची है हेलो मैम क्या नम आपका मेरा नम लवदीपकौर है आपका मैम मेरा नम हर्मदीपकौर है आप देख सकते हैं दोस्तों इन्होंने अपना ब्लड डोनेशन का जो सर्टिपिकेट है वो भी लिया हुए किसी तरह का कोई भी जूट आपको नहीं दिखाया जा रहा है जो प्रूफ आपको हम लोग यहां सर्टिपिकेट्स भी दिखा रहे हैं लवदीपकौर लवदीपकौर जी आप हमें बताइए कि आज आपने पहली बार ब्लड डोनेट किया कैसा लगा आ कि अब डॉली हमें दॉली हमारे सब्सक्रां करो मेरे मोटिवेट करते रहते हैं कि आ प्लेट नहींट करो दोताब तरी गुक्टिकर नहीं से इतना कुछ देट करना लेकिन मेरी कि मानवताब भलाई के कारे करते रहना चाहिए मैं आप भी जानती है कि आपकी जो टीनेजर होते हैं उनके मन में ऐसी भावना बिल्कुल ही होती है कि हमें किसी का लाइफ सेव करना है यह किसी भी तरह के कोई मानवताब भलाई के काम करने हैं आपको क्या लगता है आपकी इ या किसका हात्रा है जैसे इन मॉडरे नेरा में हम देखते हैं कि येंगस्टेर्स का ये बिल्कुल सोचना नहीं है कि हमें हल्प करनी चाहिए और हमें काइंड हटर बना चाहिए लेकिन हमारे गुरू जी ने इतना एक्साइटमेंट दिया हुए और इतना कुछी सिखाया है हमारा पूरे जो भी ग्रैडिट है वो हम ऑनली ऑनली डॉक्टर मस्झी जी को आपकी सिस्टर ने क्रैडिट दिया है आप कितना सहमत हैं से हाँ जी मैं 200% सेमत हूँ इस बास से क्योंकि हमारा जो परवारे शुरू से ही मतलब हम 17-18 साल होगे हम डेरा से जुड़े हुए हैं और हम के जो भी हम अच्छी बाते सीख पाए हैं हमारे पेरेंट्स ने स्खाई है क्योंकि वो इस डेरा से जुड़े हुए थे बच्पन से ह कि हमको जे ही सीख स्काई गई है कि अच्छे काम करने हैं किसे का भी बुरा नहीं करना है जितना हम किसी का कर सकते हैं अगर हमारे एक बॉटल मतलब डिनेट करने से किसी की जान बस सकती है तो मतलब जे हम जरूर करेंगे हर कोशिश करेंगे जो भी हम कर सकते हमारी लाइफ बुराइया है उनको सुधारने में बाबाराम रहीम जी का कितना योगदान रहा है डॉक्टर एमस्जी का हरेक फिल्ड में बहुत योगदान रहे अली रख्तदान का नहीं है सफाई अभियान रख्तदान और कुल के कनून लड़की बचाओ ये सबी में हमारे अली डॉक्ट अगर बाबाजी यहां होते तो कितना एक समाज का रूप कुछ अलग होता उसके बारे में आपके क्या विचाथ एक्शली अगर वह यहां पे होते ना तो आज जो है इससे डबल होता लेकिन अब भी हम जियों के त्यों डटे हुए हैं और अब भी जो भी उनकी साथ है वह उनके रूल्स फॉलो कर रही है और मानुवताब लाई के कारे कर रही है यह कभी भी हम तूटने नहीं देंगे आप क्या खहना चाहेंगी माम कि आज समाज को कितनी जरूरत है बाबाजे के जिस तरह से आज की जिनरेशन है नशों में पड़ी हुई है और भी बहुत सारे आईसे काम है मतलब जो के हमने कभी देखे भी नहीं थे नहीं नहीं तेंका मतलब स्टाडि को लेकर », किसी भी मतलब एरिया में मतलब कोई भी काम है वो सीरिइस लए नहीं हो रहा है और गुरू को तो आप मतलब इस जुग में जो बच्चे है जितनी हमारी कोशिश है वो हम जुरूर देंगे इतना विश्वास है लोगों में आज भी बाबाराम नहीं जी के प्रती इतनी दृड़ता है कि हम देख सकते हैं कि दो बहने आपस में शॉपिंग करते जाते मैंने देखी हैं दो बहने आपस में इकठे ब्यूटी पारलर मैं जाते देखी हैं लेकिन आज पहली बार दो बहने एक साथ ब्लड डोनेट करते देखी हैं वो भी आज उन्होंने पहली बार ब्लड डोनेट किया मिसाल है मैम आप दोनों समाज के लिए और ये जो अपना अच्छा काम कर रही है उसका पूरा का पूरा श्रै बाबाराम नह अब सवाल आपके लिए हैं सोचना आपने है कि क्या कारण होगा कि आज भी लोग बाबा रामरियमजी को इतना फोलो करते हैं बाबा राम रहीं जी के नाम पर खूंदान करना किसी की जिन्दगी बचाने के लिए किसी भी हद तक ये लोग जा सकते हैं तो क्या कारण रहा ओगा या क्या लोगों में जजबा है बाबा राम रेइन जी के पीछे तो आप आप सोचिए दोस्तों की आपकी क्या विचार है आपकी क्या धार्ना है हमारा यह सच देखने के बाद आप क्या सोचते हैं आ punches के बारे